हेलो एर्यवान आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं चैट जीपीटी की बारे में की भाई गुड है या बैड है या फिर आमें उसका यूज करना चाहिए नहीं करना चाहिए क्या डिसद्वांटेज है और क्या डिसद्वांटेज है तो सारी चीज अगर मेरा मानना है कि देखो मैंने बहुत यूज किया है चैट जीपीटी का तो मुझे तो परसनल अगर एक्सपीरेंस के साब से बात करी है तो बहुत सही क्योंकि हर एक चीज में आपकी बहुत हेल्प करता है आप कोई कोड लिख रहे हो अगर कोड में कोई प्रॉब्लम है सारी चीजे चैट जीपीटी सही नहीं देता है खहर कोड में यह तो मैं मानूंगा लेकिन हाँ यह है कि इतना पावरफुल टूल है कि काफी सारी नौलेज आपको हर एक चीज में आपकी हेल्प करता है जैसे सबोज मैं कोई यूट्यूब वीडियो बनाता हूं तो अग स्क्रिप्ट कुछ लिख रहे हो तो चैट जीपीटी से लिखवा लेता हूं मैं अबड़े आराम से तो उसमें भी काफी हल्प है कोई प्रोजेक्ट बना रहो जैसे इसके पिछले वीडियो मैंने बोला कि क्या चैट जीपीटी से हल्फ हम ले सकते हैं कुछ क्या प्रोजे और चैट जीपीटी यूज करना सीख लो जरूरी है सब यूज करते हैं यह मत सोचो कि नहीं हम तो सिर्फ अपने मन सही सारा सब कुछ करेंगे यार कब तक करोगे जब चीजे अवेलेबल है तो उसका यूज करो है ना जगर चीजे आपको अवेलेबल है जैसे कुछ लोग चीजे लो सब यूज कर दें भाई स्क्रिप राइटिंग में कर लो तुम्हें कोई चीज हमें बतानी इस वीडियो में डिसकस करनी है क्या इंपोर्टेंट है क्या चल रहा है वो सारी चीजे तुम्हें वो चीट जीपीटी लिग करना सीखो क्योंकि maximum लोगी सारा यूज क तो आप भी कुछ बहुत सारी चीजे में चैट जीपीटी से करवाता हूं कुछ भी हो चैट जीपीटी पर डालो आ गया। है ना तो आप भी उस करो अब आते हैं डिसद्वांटेज क्या है गड़बड यह है उसको लिमिट में कुछ करो लिमिट में मतलब कि अब यही नहीं कि बिल्कुल उसी पे जैसे मैं युछ करता हूं मैं जैसे 30% 40% 100% का क्राइटरी तो 30% 40% में चैट जीपी अब यह मत करो कि पूरी ही हेल्प ले लो चैट जीपीटी से सब कुछ लिखवा रहे हो तुम चैट जीपीटी से पस घर का काम नहीं कर पा रहा है बाकि तुम सारी चीज़े लिखवा ले रोज से तो वो गलबड चीज है अब जैसे कोई प्रोजेक्ट के बारे में आप कर रहो कोई भी लिया है तो उसे पढ़ना भी जरूरी है तो यह गड़ बड़ अब कुछ लोग क्या करते है चैट जीपीटी को बिल्कुल ऐसे यूज करते कि अब तो हमें कुछ करना ही नहीं है अब इसी को जो करना है करवाओ चैट जीपीटी तो हमाएं हेल्प के लिए है थोड़ी मांक से भी सोचो और अपनी डेली डेली लाइफ में मैं तो यूज करता ही रहता हूं चैट जीपीटी का मैं बहुत यूज करता हूं और आपको भी करना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग करते हैं तो सीख लो जैसे प्रॉम्ट देते हैं कैसे टेक्स देते हैं होता है यह सारी चीजे आप पढ़ोगे तो समझ में आगे इसलिए chat GPT का यूज करना जरूरी है सीखो और उससे help लो उससे काम निकल वाओ यार मिला हुआ है आपको अच्छे से कोई चीज आपको अगर मिली हुए तो उसका यूज करो न है कि नहीं तो ये पूरा वीडियो ह आपका chat GPT पे तो chat GPT का यूज करना सही है यूज करो लेकिन लिमिट में करो ठीक है जिससे की चीजे सीखते रहो और अपने काम को थोड़ा हलका करते रहो कोई भी सब्सक्राइब पढ़ लो दुबार अच्छे से बस तो दोस्तों गर वीडियो पसंद आया तो वीडियो क comment section में solution दे सकते हैं तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद